हेलो एबरीवन वेल्गम तू यह तनार वीडियो अफ खेल तंदरा दोस्तो इंडियन सूपर लीग में अब नौर्थी स्मेटर एपसी खेलेंगे केरला ब्लस्टर्स एपसी के खिलाब जी हाँ दोनों ही टीमों को अपने ओपोनें के हाथो सीजन के ओपिनिंग मैच में ही 4- गलरो एपसी ने हाड़ाय था तीम को सेकेंड हाफ में बीएपसी के प्लेयर्स ने हावी होने ही नहीं दिया नौर्थी स्मेटर एपसी के डिफेंस बहुत फ्रेजाइल लग रहे थे और तीम के एटेग में भी अभी भी तालमिल की कमी है प्री सीजन की बात करें तो प्री आकफ़र्म में हे लेकिन मिद्फिल डिपार्डमेंट में अभी भी फिफषूर की ज़रुरत है वही अगर अगर आप यहां पर प्री सीजन की बाहर करें तो केला ब्लास्टर उसकी मैंशमेंन ने प्री सिजन को लेकर काफी एक्टीव निस दिखाया था और ब्लास्टर क इसका 24-7 customer care support है और Google पे, phone पे, Paytm से आप अपने winnings withdraw भी कर सकते हैं दोस्तों मैंने comment पे link डाल के रखा है तो इसको जरूर चेक कीजिएगा की players के अगर आप बात करें तो यहाँ पर North ही समेटर FC के लिए once again Dashon Brown will be a key player defense में Patrick Flotman की उपर काफी responsibility रहेंगे midfield department को खासा कमारा गाईगो जैसे players को संभालना होगा वही केरला प्लास्टर्स के लिए Adrian Luna, Jorge Dias Pereira जैसे players एहम होंगे सहाल अब्दुल समान ने भी last match में एक महतपून गोल किये थे तो उनके उपर भी काफी निगाहे होंगे character 11 की अगर आप बात करें तो Highlanders की team यहाँ पे इस lineup के साथ खेल सकते है defense में Patrick Flotman का खेलना बहुत ही जरूरी है वही attack में Dashon Brown मौजूद रहेंगे अगर अब यहाँ पे केरला ब्लास्टर्स की बात करें तो Vukamana Week अपने team को कुछ इस प्रकार के line-up के साथ खिला सकते है अगर अब यहाँ पे final verdict की बात करें तो on paper यहाँ पे केरला ब्लास्टर्स की team बहुत strong है North East Mater FC की attack में अभी भी और ब्राउन के बीच वो understanding और partnership नहीं बन पाया है defense में जेस्टिन जोर्ज मोहामद इर्शाट जैसे प्लेयर्स ISL के X-PODER को लेकर ज्यादा अनुभवी नहीं है तो guys हम कह सकते हैं it will be once again another difficult match for North East Mater FC live streaming के अगर आप बात करें तो 25 November की शाम 7.30 PM से आप इस match को देख सकते हैं Star Sports Network इस match की broadcasting करेंगे